हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? My name is Lakshya Kansal और जैसा कि आप सभी को पता चल ही चुका है कि हम लोग यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ का कंप्लीट सिलेबस करने वाले हैं फिजिक्स का। तो बेटा आप लोग अगर क्लास ट्वेल्थ में हैं तो आपको पता ही होगा बेटा कि क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स का बहुत बड़ा रोल रहता है। आप लोग जानते ही हैं कि फिजिक्स की अगर मैं बात करूँ तो बेटा टफेस्ट पेपर माना जाता है क्लास ट्वेल्थ के साइंस के स्टूडेंट के लिए, और आने वाले समय में भी ये टफेस्ट ही रहेगा। और अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर देखें तो पिछले चार सालों से पेपर ऑलरेडी टफ आ रहा है। तो इसलिए बच्चे बड़े परेशान रहते हैं कि फिजिक्स कहाँ से करें, कैसे करें, बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो बेटा आंसर इज PraSham Academy. तो आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ फिजिक्स का कंप्लीट सिलेबस, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसको आप अच्छे से पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे और ना सिर्फ पढ़ेंगे, हम इसको बेटा समझेंगे, वो भी जनरल लैंग्वेज में, आसान भाषा में हम इसको समझने की कोशिश करेंगे अपनी लाइफ के थ्रू। जो चीज़ें हमारी लाइफ में हैं अवेलेबल उनके थ्रू अंडरस्टैंड करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग बेटा इसको समझ भी पाएंगे, याद भी कर पाएंगे और अच्छे से पढ़ भी पाएंगे। तो बेटा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो स्टार्ट होते ही आप लोग अपने नोट्स बनाने के लिए एक कॉपी और एक पेन लेके बैठ जाया करो, ताकि आप अच्छे से अपने नोट्स बना सको इन फ्यूचर रिवीजन के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है बेटा electric charges and field, chapter one है आपका। तो इस क्लास में सबसे पहले मैं आपको इस चैप्टर का जो नाम है उसी को डिस्कस करने वाला हूं। एक्चुअली पहले पता तो चले कि आखिर चैप्टर के अंदर है क्या, है ना, ताकि फिर हम इसके लॉज को, इसकी वैल्यूज को अंडरस्टैंड कर सके। तो बेटा सबसे पहले हम इलेक्ट्रिक वर्ड की अगर ध्यान दें तो इलेक्ट्रिक वर्ड आया कहां से, क्या होता है, थोड़ा सा उसको डिस्कस करते हैं। तो काफी पुरानी एक गेम होती है, अगर आप लोगों ने बचपन में खेली है, मैंने तो खेली है, कि अगर आप अपने बालों से, ड्राई हेयर से अगर आप क्या करते थे कि एक कोम्ब को, एक कंघे को अगर आप रब करते थे तो वो छोटे-छोटे कागज को, छोटी-छोटी कंकड़ को, है ना, और मिट्टी को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेता था। हम तो स्कूल में भी कंघा लेके जाते थे तो वहां पे भी क्या होता था कि चौक का डस्ट बना के वो अट्रैक्ट होती थी। जैसे आप देख सकते हैं, मैंने दिखाया है कि अगर आप इस कोम्ब को आप अपने ड्राई हेयर से रब करते हैं तो ये छोटे-छोटे से जो पार्टिकल्स होते हैं उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगता है, है ना। तो एक चीज सोचने वाली बात यह है, आप लोगों को पता ही है कि ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम लोग हर चीज का देखते हैं कि वो कहां से आई और कैसे बनी। तो एक सोचने वाली बात यह है कि ड्राई हेयर से जब मैंने इस कोम्ब को सिर्फ रब किया, रब करने के बाद ज्यादा से ज्यादा मैं ये सोच सकता हूं कि मैंने क्या लगाया होगा, फ्रिक्शन लगाया होगा। आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं फ्रिक्शन क्या होता है ना, एक फ्रिक्शन फोर्स लगाया होगा अपने हेयर्स के बीच में और बालों के बीच में। तो ऐसा क्या हुआ, ऐसी कौन सी इसके अंदर प्रॉपर्टी आ गई, ऐसा क्या डेवलपमेंट हो गया कि इसने छोटे-छोटे पार्टिकल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर दिया।
एक सोचने वाली बात है ना। तो इस चीज के बारे में सबसे पहले जो हमने देखा, तो देखने वाले साइंटिस्टों में सबसे पहला जो बेटा नाम था वो थे Thales of Miletus. Actually Thales of Miletus ने क्या किया, उन्होंने एक चीज देखी कि अंबर नाम का जो मटेरियल होता है, अंबर जानते हैं आप लोग, अंबर एक ऐसा मटेरियल है बेटा, जैसे आप लोगों को पता होगा जीवाश्म समझते हैं कि हजारों लाखों साल पहले हमारी पृथ्वी में कुछ चीजें दब गई थी, पेड़ पौधे, है ना, उनसे जो चीज बनती है उसको हम क्या कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं, और उन जीवाश्म से पेट्रोलियम बनता है। तो इसी तरीके से अगर इंसेक्ट्स देख रहे हो, इसके अंदर मैंने दिखाया है, इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं जो पेड़ पौधों पे मर जाते हैं या लगे रहते हैं, तो जनरली उनके चारों तरफ एक लिक्विड सी की लेयर बन जाती है, एक सलाइवा जैसा लिक्विड होता है, चिपचिपा सा लिक्विड, उसकी लेयर बन जाती है और वो टाइम टू टाइम सॉलिड होता रहता है और एक अंबर नाम का एक पत्थर स्टोन टाइप बन जाता है जिसके आप अंगूठी भी पहनते हैं ना। बाल्टिक सी के पास बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो इसको उन्होंने देखा कि अंबर को अगर वुलन के क्लॉथ से आप रब कर दें, है ना, अगर अंबर को किससे, वुलन के क्लोथ से आप क्या कर रहे हैं, रब कर रहे हैं, तो रब करने के बाद इसके अंदर भी बिल्कुल ऐसी ही प्रॉपर्टी इनको दिखाई दी जैसा कि उस कोम्ब के अंदर दिखाई दी थी, है ना। इस कोम्ब के अंदर जो प्रॉपर्टी दिखाई दी थी ऐसी ही प्रॉपर्टी इन्होंने इसके अंदर देखी। तो इन्होंने क्या कहा कि इसका मतलब कि एक दुनिया में ऐसी प्रॉपर्टी है, एक ऐसी चीज है दो बॉडीज के बीच में कि अगर उनको आप रब करें तो आपस में वे किसी और बॉडी को, स्मॉल बॉडीज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगती है। उन्होंने इस चीज के बारे में डिस्कस किया और उसके बाद लगभग 1600 बीसी के, सॉरी 1600 एडी के अराउंड एक साइंटिस्ट आए विलियम गिलबर्ट। तो बेटा विलियम गिलबर्ट ने बताया कि एक्चुअली दुनिया में बहुत सारी बॉडीज ऐसी होती हैं कि अगर आप उनको एक दूसरे से रब करें, दो बॉडी हैं, अगर आप इन दोनों को एक दूसरे से रब करें, बहुत सारी ऐसी बॉडी होती हैं कि आपस में फिर क्या होती हैं, एक दूसरे से अट्रैक्ट होने लगती हैं और अनदर स्मॉल पार्टिकल्स को भी अपनी तरफ क्या करती हैं, अट्रैक्ट करने लगती हैं। स्मॉल स्मॉल पार्टिकल को, जैसे मैंने आपको बताया गेम होती है, कोम को अगर आप रब करें ड्राई हेयर से तो छोटे छोटे पार्टिकल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने लगेगा। तो इसकी स्टडी इन्होंने पूरी अच्छे से की और एक बुक भी इन्होंने इसके ऊपर लिख दी थी और इन्होंने ही इस प्रॉपर्टी को एक नाम दिया, that is known as Electrica. अब आप पूछोगे सर इलेक्ट्रिका नाम क्यों दिया? क्योंकि बेटा ये ग्रीक साइंटिस्ट थे और ग्रीक लैंग्वेज में ये जो अंबर है, ये जो अंबर है, अंबर को एक्चुअली ग्रीक लैंग्वेज में इलेक्ट्रॉन कहते हैं, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन नहीं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और इसी से ही सारे वर्ड्स बने, इलेक्ट्रिका या इलेक्ट्रिक जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं, है ना, या Electric charges या इलेक्ट्रॉन, सारे के सारे वर्ड इसी से बने। तो यानी कि कहने की बात क्या है कि इन्होंने ये बताया कि the property of rubbed substances, है ना, एक प्रॉपर्टी हो गई रब्ड सब्सटेंसेस की जिसकी वजह से ये क्या करता है, लाइट ऑब्जेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, उस प्रॉपर्टी को हमने क्या नाम दे दिया, इलेक्ट्रिसिटी या फिर इलेक्ट्रिक।
ठीक है, उसको हमने क्या नाम दे दिया, इलेक्ट्रिसिटी या फिर इलेक्ट्रिका। समझ पा रहे हैं? यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है, हमें वर्ड तो समझ में आ गया। तो डेफिनेशन अगर आपको लिखनी है तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि the property of rough substances by which they attract light objects is called electrica. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, रब किए बिना हमारे पास ये प्रॉपर्टी नहीं आई, इसलिए हमने यहाँ पे नाम दिया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक बात बताओ आप, अब इसके अंदर दूसरे कुछ और भी वर्ड्स आते हैं। जनरली क्या होता है कि आप लोग वर्ड्स में कंफ्यूज हो जाते हो, तो चार पाँच वर्ड हैं जिनको मैं पहले ही एक बार ही डिस्कस कर लेता हूं ताकि चैप्टर्स में आगे प्रॉब्लम ना हो। तो इलेक्ट्रिसिटी तो बेटा आप समझ ही गए होंगे, इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या है, the property of rough substances, एक ऐसी प्रॉपर्टी रफ सब्सटेंसेस की जिसकी वजह से वे क्या कर रहे हैं, लाइट ऑब्जेक्ट्स को अट्रैक्ट करने लगते हैं, उस प्रॉपर्टी को हमने क्या नाम दे दिया, इलेक्ट्रिसिटी दे दिया। ठीक है, दूसरा वर्ड आता है बेटा इलेक्ट्रीफाइड और इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड। एक्चुअली जो पार्टिकल्स रब किए गए, जैसे कि कॉम रब किया गया ड्राई हेयर से, ठीक है, या फिर अंबर रब किया गया वुलन क्लोथ से, तो इन सब पार्टिकल्स को, इन सब मैटर्स को, सब्सटेंसेस को हम इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड मैटर या फिर इलेक्ट्रीफाइड कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड होता है इलेक्ट्रोस्टैटिक। तो इलेक्ट्रो और स्टैटिक दो वर्ड से मिलके बना है एक्चुअली। इलेक्ट्रो का मतलब तो वही हो गया इलेक्ट्रिसिटी, और स्टैटिक का मतलब रुका हुआ। तो अगर आप इलेक्ट्रिसिटी की, इलेक्ट्रिसिटी की अगर आप स्टडी करेंगे स्टैटिक कंडीशन में, यानी कि, अ, अ, रेस्ट पोजीशन में अगर आप स्टडी करते हैं इलेक्ट्रिसिटी की, तो उसको हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहते हैं। ठीक है, उसके बाद एक और वर्ड है, वो ये इन फ्यूचर आपको मिलेगा आगे के चैप्टर्स में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। तो इलेक्ट्रो और मैग्नेटिज्म ये दो वर्ड से मिलके बना है। इलेक्ट्रो का मतलब पता ही है इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है, और मैग्नेटिज्म का मतलब मैग्नेट होती है। तो इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिक की कंबाइंड स्टडी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म बोलते हैं। ये भी फर्स्ट चैप्टर में यूज हुआ है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, लास्ट वर्ड होता है एक फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी। बेटा फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी बोल लो या सिंपल इलेक्ट्रिसिटी बोल लो, एक ही बात होती है। क्यों यहाँ पे फ्रिक्शनल लगा देते हैं कभी-कभी, क्योंकि फ्रिक्शन से रब करने के बाद ही तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुई ना, तो इसलिए हमने इसको फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी भी नाम दिया है। समझ पा रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमें ये तो पता चल गया कि सर इलेक्ट्रिक का मतलब क्या है या इलेक्ट्रिसिटी का मतलब क्या है। अब चैप्टर का नाम क्या था, Electric charges and fields. तो अब बात करते हैं ये चार्जेस क्या है या Electric charges का मतलब क्या है, उसको थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो मान लो कि पहले वाला ही मैं एग्जांपल लेता हूं। आप एक बात सोचो कि कोम्ब को मैंने ड्राई हेयर से रब किया है ना, कोम्ब को मैंने ड्राई हेयर से रब किया तो इसके अंदर एक स्पेशल तरह की प्रॉपर्टी आ गई कि छोटे-छोटे पार्टिकल्स को ये क्या कर रही है, अट्रैक्ट कर रही है, है ना। लेकिन एक बात बताओ, अट्रैक्ट कर रही है तो यानी कि ये पार्टिकल उड़ के ऊपर इसके ऊपर जाएँगे, है ना, इसके ऊपर मूवमेंट करेंगे, इसके ऊपर मोशन करेंगे। और आपने एक वर्ड जाना होगा मोशन, तो मोशन तो बेटा आप लोग जानते ही होंगे कि no motion is possible without force, है कि नहीं? अगर फोर्स नहीं है तो मोशन होना पॉसिबल नहीं है, ये बात आपको पता होगी, है ना। तो यानी कि इन दोनों के बीच में एक स्पेशल तरह का एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कह सकते हैं, इन दोनों के बीच में एक फोर्स प्रोड्यूस हो गया, अट्रैक्ट हो गया, है ना। या फिर यहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स होते, इन दोनों के बीच में भी हो गया, है ना। तो एक्चुअली में इन पार्टिकल्स की, जो मैटर के पार्टिकल्स हैं, इनके बीच में जो इलेक्ट्रिक फोर्स डेवलप कराए, that intrinsic property will be known as the electric charge. यानी कि जिसकी वजह से एक इलेक्ट्रिक फोर्स डेवलप हो जाए छोटे पार्टिकल के बीच में और एक बड़े पार्टिकल के बीच में, जिसकी वजह से इन मैटर्स के पार्टिकल्स के बीच में क्या डेवलप हो गया, एक इलेक्ट्रिक फोर्स डेवलप हो गया, तो that property will be known as the electric charge. ठीक है, और अच्छे से अगर अंडरस्टैंड करना है तो बेटा मेरे साथ वीडियो में बने रहना, आगे आपको और अच्छे से पता चल जाएगा एक्चुअली में कि इलेक्ट्रिक चार्ज है क्या और मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूं कि प्रॉपर्टी ऑफ विच, uh, uh, या intrinsic property of the elementary particles by which it gets the electric force, है ना। तो डेफिनेशन के लिए अगर बात करें तो डेफिनेशन तो बेटा आपको यही लिखनी पड़ेगी, है ना, कि it is an intrinsic property of the elementary particles of matter which gives an electric force between the objects, that will be known as the electric charges. ठीक है, तो हमें दो बातें पता चल गई कि इलेक्ट्रिक का मतलब क्या है, है ना, हमें क्या पता चला कि सर इलेक्ट्रिक का मतलब क्या है और चार्ज का मतलब क्या है। तो इन दोनों बातों को अभी हमें अपने ध्यान में रखना है। चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, तो बेटा फील्ड को हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले हम आज चार्ज के बारे में थोड़ी सी और जानकारी हासिल करते हैं। ठीक है, तो चार्जेस की बेटा अगर हम बात करें तो टाइप्स ऑफ चार्जेस होते हैं, number of types of charges होते हैं, तो इसको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा हमें। तो इसको अंडरस्टैंड करने के लिए सबसे पहले एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था चार्ल्स डूफे, जिनका नाम था चार्ल्स डूफे। तो चार्ल्स डूफे ने बेटा एक एक्सपेरिमेंट किया छोटा सा। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुछ इस तरीके से एक सिस्टम बनाया कि अगर मैं एक ग्लास रोड ले लूं, मान लो this one is glass rod और this one is a cloth, कोई आप सिल्क क्लोथ ले सकते हैं, एक कोई सिल्क क्लोथ लिया, ठीक है, और जब मैंने उन दोनों को रब किया और रब करने के बाद इन दोनों को ऐसे टांग दिया, है ना, ऐसे हैंग्ड कराया, तो इन्होंने देखा कि ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे थे, है ना। और अगर इन्होंने क्या किया सेकंड केस में कि अगर इन्होंने ग्लास रोड जो थी ऐसी ही एक और ग्लास रोड रब करने के बाद क्लोथ पे यहाँ पे लटका दी, यहाँ पे हैंग कर दी, तो ये दोनों एक दूसरे को रिपेल कर रहे थे, है ना। सिमिलरली इन्होंने देखा कि अगर मैं क्लोथ के साथ भी यही काम करता हूं, दो सिल्क क्लोथ यहाँ पे हैंग कर देता हूं, तो क्लोथ में भी ये होता है, ये एक दूसरे को रिपेल करते हैं, दोनों के बीच में एक डिस्टेंस बन जाता है, है ना। तो इस कंडीशन को देखते हुए इन्होंने एक बात कही कि इसका मतलब चार्जेस जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक ऐसे चार्जेस जो सेम हो, है ना, एक ऐसे charges जो सेम हो, तो ऐसे charges जो बिल्कुल सेम होंगे वो आपस में एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करते हैं। तो ऐसे charges को इन्होंने क्या नाम दे दिया, लाइक charges, ठीक है। ऐसे charges को इन्होंने क्या नाम दे दिया, लाइक charges, ठीक है। तो लाइक charges इन्होंने बोला, और लाइक charges की इन्होंने कंडीशन क्या बोली कि like charges always repel to each other, ठीक है। और सिमिलरली जो charges एक दूसरे को क्या कर जाएँगे, अट्रैक्ट कर जाएँगे, उनको इन्होंने नाम दिया था अनलाइक charges, और unlike charges attracts always to each other, ठीक है। अब इसके अंदर बच्चे बड़ा कंफ्यूज रहते हैं कि सर लाइक है, लाइक का मतलब तो पसंद करना होता है, तो पसंद करना का मतलब तो अट्रैक्ट होना चाहिए, है ना। नहीं बेटा, लाइक का मतलब पसंद करना जरूर होता है, लेकिन हम लाइक्ड चीजों को एक्चुअली में रिपेल ही करते हैं। प्रूफ करता हूं कैसे। अगर मान लो कि आपके जैसा ही कोई है, हम्म, आपके जैसा ही कोई पर्सन है, जैसे मान लो कि दो मेल पर्सन है, है ना, तो आप उसको लाइक तो करोगे लेकिन कभी भी आप उससे अट्रैक्ट नहीं हो सकते, है ना। हम हमेशा क्या होते हैं अट्रैक्ट, एक अपोजिट निगेटिव, यानी कि अगर आप मेल हैं तो फीमेल से ही आप क्या होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं, लेकिन आप तो एक जैसे नहीं है, क्या हैं आप, अनलाइक हैं, है ना। तो आप एक दूसरे से अट्रैक्ट होते हैं, है ना। ये एक हार्मोनिकल की बात कर रहा हूं मैं, इसमें कोई मजाक वाली भी बात नहीं है, ठीक है ना। तो एक्चुअली में लाइक क्या करते हैं, एक दूसरे को हमेशा रिपेल करने की कोशिश करते हैं। हम अगर एक जैसे हैं एक दूसरे जैसे, तो हम जनरली आपस में दोस्ती नहीं कर पाते। थोड़ी सी हमारे अंदर क्या होती है, अट्रैक्शन होना चाहिए, अनलाइक होना चाहिए कि अरे वाह यार इसकी ये वाली बात बड़ी अच्छी लगी मुझे, है ना, ये मुझे भी सीखनी चाहिए, है ना, बड़े अट्रैक्ट होते हैं हम उसकी तरफ। तो अनलाइक हमेशा अट्रैक्ट करेंगे और लाइक हमेशा रिपेल करेंगे। बाकी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, जब इसके हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो हमारे सामने हमें ये पता चल गया कि charges जो होते हैं वो दो तरह के होंगे, एक लाइक charges और एक अनलाइक charges. लाइक चार्ज हमेशा रिपेल करेंगे और अनलाइक charges हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। बट एक बात बताओ, जब हम साइंस पढ़ते हैं, जब हम फिजिक्स पढ़ते हैं, तो हमारे सामने क्या होता है कि हम जनरली क्या करते हैं, 99% क्या 100% हम ये सोचते हैं कि नाम भी अगर दिया जाए या कोई डेरिवेशन भी अगर किया जाए तो वो बेटा इस तरीके से किया जाना चाहिए ताकि उससे उस चीज का मीनिंग पता चले, उसकी वैल्यू पता चले और वो दूसरी चीजों को भी आसानी से डिस्क्राइब कर सके, है ना। ये बात तो मानते हो आप, जैसे कि आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा V is equal to I R Ohm's law, तो बेटा वो V और I की सारी वैल्यूज को डिफाइन करता है, है ना। लेकिन यहाँ पे जो इन्होंने नाम दिया कि लाइक और अनलाइक charges नाम रख दो, तो नंबर वन एक चीज तो ये बताओ, क्या हमें सिर्फ नाम से क्वांटिटी का पता चल रहा है?
नहीं। क्या हमें सिर्फ नाम से वैल्यूज का पता चल रहा है? Values in the sense sign की बात कर सकते हैं कि कौन सा चार्ज कौन सा होगा, ये अट्रैक्ट करेगा या ये रिपेल करेगा, है ना। हमें लगा के देखना पड़ रहा है ना, है ना, लगा के टच करके देख रहे हैं हम। अगर अट्रैक्ट कर रहे हैं तो नाम दे दिया अनलाइक, नहीं कर रहे हैं तो रिपेल कर रहे हैं तो यानी कि लाइक they दिया। तो यानी कि वैल्यूज का साइन का नाम, आ, नाम से हमें बारे में, इसके बारे में पता नहीं चल रहा, है ना। तो दो प्रॉब्लम हमारे सामने ये आई कि ना तो हमें क्वांटिटी का पता चला, ना ही वैल्यू का पता चला, इवन हमें उस चीज के मटेरियल का भी बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती। अगर मैंने आपको बोला कि मेरे पास दो लाइक चार्जेस हैं, क्या आप बता सकते हैं किस चीज के लिए है? मैंने मैंने सिल्क क्लोथ लिया है, मैंने ग्लास रोड लिया है, मैंने अंबर लिया है, मैंने वुलन क्लोथ्स लिया है, कोम लिया है, क्या लिया है? नहीं बता पा रहे ना। तो ना ही हमें उसका क्या पता चल रहा है, मटेरियल पता चल रहा है। तो चलो मटेरियल तो हम वैसे भी देख देख के पता चला सकते हैं, ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट है ना तो क्वांटिटी पता चल रही, ना ही वैल्यू पता चल रही, साइन नहीं पता चल रहा है ना। इसलिए लाइक और अनलाइक charges का जो यूज है, इस नाम का जो यूज है बेटा, हम लोग इस चैप्टर में और आगे आने वाले एक्सपेरिमेंट में और अपनी लाइफ में बहुत कम करते हैं। इनका नाम का सिर्फ आज के टाइम में यूज सिर्फ इतना है कि अनलाइक यानी कि अट्रैक्ट करने वाले हैं और लाइक मतलब रिपेल करने वाले हैं। तो अब सामने फिर चार्ल्स डूफे की समस्या आ गई कि भाई लाइक और अनलाइक तो लोगों ने यार डिस्कार्ड कर दिया, लेकिन साइंटिस्ट कभी हार नहीं मानता बेटा। तो चार्ल्स डूफे ने फिर दो नाम फिर से दिए कि charges जो होंगे अकॉर्डिंग टू इट्स मटेरियल दो तरह के होंगे। पहला होगा विट्रियस चार्ज और दूसरा होगा रेसाइनस चार्ज। अब ये नाम उन्होंने क्यों दिए, ये भी सोचने वाली बात है भाई, यही नाम क्यों दिए? क्योंकि बेटा विट्रियस का अगर हिंदी में मीनिंग निकालो तो विट्रियस का मतलब होता है कांच, है ना, और रिसाइनस का अगर बात करें तो स्लाइवा यानी कि लार जैसी चीज है, है ना। तो आप समझ ही गए होंगे क्यों नाम दिया, यानी कि जितनी भी ऐसे पार्टिकल्स होंगे, जितने भी ऐसे मैटर्स होंगे जिनके अंदर वही प्रॉपर्टी आए जो कि ग्लास रोड के अंदर डेवलप हुई है रब करने के बाद, तो ऐसे सभी पार्टिकल्स को हम क्या कहेंगे, विट्रियस पार्टिकल्स कहेंगे या विट्रियस charges कहेंगे। और ऐसे सभी पार्टिकल जिनके अंदर वही प्रॉपर्टी आई है जो कि अंबर को वुलन से क्लोथ से रब करने के बाद आती है, तो ऐसे सभी पार्टिकल्स को, ऐसे सभी मैटर्स को हम क्या कहेंगे, रिसाइनस कहेंगे। ये उन्होंने डिफाइन किया। तो बड़ा अच्छा लगा सबको कि हाँ यार बात तो सही कह रहे हैं कि ग्लास रोड जैसी जिसमें प्रॉपर्टी आएगी उसको हम विट्रियस कह देंगे, कांच वाले, है ना, या कांच जैसी प्रॉपर्टी वाले, और जिनके अंदर अंबर जैसी प्रॉपर्टी आएगी रिसाइनस हो जाएगा, दैट्स इट, बात खत्म, है ना। क्वांटिटी भी पता चला सकते हैं हम इससे, है ना। लेकिन फिर से वही प्रॉब्लम, क्या साइन का पता चल रहा है अभी भी? साइन तो नहीं पता चला, मटेरियल पता चल गया, क्वांटिटी पता चल जाएगी, कैलकुलेट कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, लेकिन साइन के बारे में अभी वही प्रॉब्लम है, टच करा के देखना पड़ेगा कौन सा क्या है, है ना। दूसरी बात, कुछ ही समय बाद उन्होंने ये लगभग आपका 1600 एडी के टाइम पे ही दिया था, सॉरी 100 इयर्स एगो ही दिया था, 100 ईयर ही होंगे इस बात को, लेकिन उसी टाइम के कुछ समय बाद, एक दो तीन साल बाद ही एक हमें पता चला कि अगर ग्राउंड ग्लास रोड हो, ग्राउंड ग्लास रोड समझते हैं, ग्राउंड ग्लास रोड मतलब कि एक अर्थ हम लें कोई रोड है ना, तो उसके अंदर भी अगर हम एबोनाइट की पॉलिश कर दें, एबोनाइट एक पार्टिकल होता है, एक मटेरियल होता है, एबोनाइट की पॉलिश अगर आप इस ग्लास रोड पे कर देते हो और फिर इसके बाद इसको रब करते हो तो बेटा इसके अंदर ग्लास रोड जैसी प्रॉपर्टी रहती ही नहीं है। इसके अंदर कैसी प्रॉपर्टी आती है, अंबर जैसी प्रॉपर्टी आती है। तो ये तो एक्सेप्शन हो गया है ना। और बेटा याद रखना फिजिक्स में एक्सेप्शन नहीं होते, केमिस्ट्री में बहुत हैं, आप उनसे झगड़ा करो, फिजिक्स में हम एक्सेप्शन नहीं छोड़ते, इसलिए हमने विट्रियस और रिसाइनस नाम को भी डिस्कार्ड कर दिया, हम नहीं मानते इसको भी, ठीक है ना। तो काफी समय बीता, फिर उसके बाद तो एक टाइम के बाद हमारे पास एक स्पेशल तरह की थ्योरी आती है, electronic theory of frictional electricity. इसको हमने अंडरस्टैंड करना है और इंपॉर्टेंट भी है बेटा, ये पेपर में आई भी है। इस थ्योरी को हमें अंडरस्टैंड करते ही पता चल जाएगा कि charges कितने तरह के होते हैं, क्यों होते हैं, वैल्यू क्या है, मटेरियल क्या है, सब कुछ हम जान जाएँगे। तो electronic theory of frictional charges क्या कहती है कि बेटा ये पूरा का पूरा जो यूनिवर्स है ये एक ही चीज से मिलके बना है। जानते हैं किस चीज से मिलके बना है? एटम, है ना। पूरा का पूरा यूनिवर्स किससे मिलके बना है? एटम। एटम कुछ इस तरह का होता है, आप लोगों ने देखा होगा, टेंथ क्लास से पढ़ रहे हो, जिसमें बिल्कुल बीच में अगर बात करें, सेंटर पे अगर बात करें तो न्यूट्रॉन और प्रोटॉन रहते हैं। प्रोटॉन को हम पॉजिटिव मानते हैं और न्यूट्रॉन को हम न्यूट्रल मानते हैं, ठीक है। और इन दोनों को कंबाइंडली हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियस कहते हैं। और इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, जिनसे हम लोग बने हैं, एक एलिमेंट्री पार्टिकल है हमारे मैटर्स का, हमारे सब्सटेंसेस का, ये मूव करता रहता है, मूवेबल है। यानी कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन तो क्या है, रेस्ट में रहते हैं और इलेक्ट्रॉन मूव करते रहते हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन की एक टेंडेंसी भी होती है। इलेक्ट्रॉन की टेंडेंसी बेटा क्या होती है कि अगर आप इलेक्ट्रॉन को थोड़ी सी हायर एनर्जी दे दोगे तो ये मूव कर जाता है। मान लो सपोज that कि मेरे पास ये ग्लास रोड का एटम लिया मैंने, ठीक है, और इसके ऊपर charges मैंने ये ड्रॉ कर दिए, ठीक है, ये कुछ charges हैं, इलेक्ट्रॉन्स है, और मैंने क्या किया, एक क्लोथ ले लिया, ठीक है, सिल्क क्लोथ ले लिया। अब जब मैं इन दोनों को रब कराता हूं, आपस में मैंने इनको रब कराया, तो रब कराने के बाद आप लोग जानती हैं क्या होगा, एनर्जी का ट्रांसफरेशन होता है, हीट ट्रांसफर होता है। अपने हाथों को भी रब करते हैं तो लगता है ना थोड़ा गरम गरम सा, तो एक एनर्जी ट्रांसफरेशन होगा। और अभी मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन की टेंडेंसी होती है कि वो लो एनर्जी से हाई एनर्जी की तरफ मूव कर जाएँगे, तो यहां से भी क्या होगा कि चार्ज उठ करके इसकी तरफ मूव कर जाएगा, है ना, इस तरीके से चार्ज मूव कर जाएगा, है ना। अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन को हम निगेटिव कहते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन को हम क्या कहते हैं, निगेटिव कहते हैं। तो इसका मतलब यहां से कुछ निगेटिविटी ट्रांसफर हो गई, अगर यहाँ से बेटा कुछ निगेटिविटी ट्रांसफ़र होगी तो मेरे पास क्या बचेगी? पॉजिटिविटी बचेगी, है ना? तो यानी कि ग्लास रोड मेरी क्या हो गई? पॉजिटिव हो गई, है ना? सिमिलरली किसी के पास अगर निगेटिविटी जाएगी तो वो क्या हो जाएगा? निगेटिव हो जाएगा। तो यानी कि मेरा सिल्क क्लोथ क्या हो गया? निगेटिव हो गया, है ना? मेरा सिल्क क्लोथ क्या हो गया? निगेटिव हो गया, है ना? तो इसीलिए हमने चार्ज को दो नाम दे दिए इस थ्योरी के अकॉर्डिंग कि बेटा आज से जो चार्जेस होंगे वो दो तरह के होंगे। एक को हम बोलेंगे पॉजिटिव चार्ज, है ना? एक को तो हम क्या बोलेंगे? पॉजिटिव चार्ज बोलेंगे, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज बोलेंगे, और दूसरे को हम क्या बोलेंगे? आज से निगेटिव चार्ज बोलेंगे, ठीक है। क्यों ऐसा किया? क्योंकि थ्योरी ने हमें ऐसा बताया, ठीक है ना, कि पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो निगेटिव होते हैं, ठीक है, आपको पता ही है उनका नेचर है, ठीक है ना, कन्वेंशनल है, कन्वेंशन हमने दिया हुआ है इलेक्ट्रॉन्स को और प्रोटॉन्स को। इलेक्ट्रॉन का कन्वेंशनल प्लस लेते हैं, है ना, सॉरी इलेक्ट्रॉन का कन्वेंशनल हम माइनस लेते थे, प्रोटॉन का प्लस लेते थे और न्यूट्रॉन का जीरो लेते थे, ठीक है ना। तो इसीलिए हमने भी चार्जेस को दो नाम दे दिए अलग अलग तरह के अकॉर्डिंग टू इस its electronic theory of frictional electricity कि चार्जेस जो होंगे वो आज से दो तरह के होंगे, पॉजिटिव चार्जेस और नेगेटिव चार्जेस। अब बेटा कभी-कभी आपसे अगर कोई ये पूछे कि आखिर ये थ्योरी दी किसने, तो बेटा बहुत लोगों के नाम इसमें जुड़े रहते हैं, लेकिन बेस्ट जो आंसर है वो है बेटा बेंजामिन फ्रैंकलिन। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ही इस थ्योरी के बारे में अच्छे से बताया था कि चार्जेस जो होंगे वो दो तरह के होंगे, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज, ठीक है। और आप लोग जानते ही हैं प्रोटॉन प्रोटॉन आपस में एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। तो यानी कि पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज अगर दोनों होंगे तो वो आपस में रिपेल करेंगे, और अगर पॉजिटिव निगेटिव होंगे तो वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। सिमिलरली निगेटिव निगेटिव एक दूसरे को रिपेल करेंगे और निगेटिव पॉजिटिव क्या करेंगे, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये बात हमें पता चल गई। तो हमने अब तक ये जान लिया कि एक्चुअली में चार्ज क्या है। सबसे पहले कि सर लाइक और अनलाइक हो सकता है, ये नाम ज़्यादा काम में नहीं आया। विट्रियस और रिसाइनस हो सकता है, ये भी ज़्यादा काम में नहीं आया। तो फाइनली हम पहुँच गए कंक्लूजन पे कि चार्ज क्या है, एक प्रॉपर्टी है मैटर की, है ना, पार्टिकल्स ऑफ मैटर की, पार्टिकल्स की प्रॉपर्टी है, मैटर के अंदर जो पार्टिकल उनकी प्रॉपर्टी है। पार्टिकल्स ऑफ मैटर की एक प्रॉपर्टी है जो कि क्या करती है, दो पार्टिकल्स को आपस में अट्रैक्ट करने के लिए यानी कि कॉन्टेक्ट करने के लिए एक इलेक्ट्रिक फोर्स लगाने के में मदद करती है, एक प्रॉपर्टी है, ठीक है ना। एक इलेक्ट्रिक फोर्स लगाने में वो क्या करती है, हमारी हेल्प करती है। उसी प्रॉपर्टी को हमने क्या नाम दे दिया है, चार्ज, ठीक है।
और चार्ज कितने तरह के हैं अब हमारे पास? फाइनली दो तरह के चार्जेस हैं अब हमारे पास। एक को हमने क्या नाम दिया? पॉजिटिव चार्ज नाम दे दिया, और दूसरे को क्या नाम दे दिया? निगेटिव चार्ज नाम दे दिया। ठीक है, आई थिंक आप लोग अंडरस्टैंड हो गए होंगे, आप लोगों को कंफर्टेबिलिटी आ गई होगी कि आखिर चार्ज है क्या। ठीक है ना। तो बेटा अब आगे जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे कि कैसे पता चलता है कि किसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा। मान लो ग्लास रोड और सिरके लिया तो मुझे कैसे पता चला कि इस पे पॉजिटिव आएगा, इस पे निगेटिव आएगा, है ना। फिर उसके बाद इनको कैलकुलेट करते कैसे हैं, ठीक है। फिर इसके ऊपर एक दो थ्योरी हम अंडरस्टैंड करेंगे और ऐसे ही हमारा चैप्टर जो है कंटिन्यू हो जाएगा। ठीक है, तो बेटा आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए, ठीक है। आपको बहुत मजा आने वाला है, आपको लगेगा भी नहीं कि हम फिजिक्स जो टफेस्ट सब्जेक्ट बच्चे बोलते हैं ट्वेल्थ के, इवन डीपीएस के स्टूडेंट जहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ इस टाइम, वो भी बच्चे भी अब ये बोलते हैं कि सर बहुत टफ है, बहुत मतलब दिक्कत आती है, लेकिन आपको पता भी नहीं चलेगा, इतना मजा आया पढ़ने में। ठीक है, तो मेरे साथ जुड़े रहिए और अगर आपको बेटा मेरा पढ़ाना अच्छा लग रहा है तो बेटा मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को जितना ज़्यादा हो सके बेटा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों को बताइए कि PraSham Study पे अब फिजिक्स की ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स की क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी हैं। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।